बंगाल की खाड़ी में भीषण चक्रवाती तूफान amphan उठा हुआ है और इसकी वजह से तटीय जो राज्य हैं वहां पर प्रशासन काफी सतर्क हो गया है। इधर दिल्ली में भी सरकार काफी सतर्क है। गृह मंत्रालय एनडीएमए के साथ आज प्रधानमंत्री ने एक उच्च स्तरीय बैठक की है। इस तूफान amphan की वजह से odhisha, बंगाल और तमिलनाडु के तटीय इलाकों में तेज हवाएं चल रही हैं, बारिश हो रही है। odhisha के कई जिले के अधिकारियों को सतर्क रहने का निर्देश दिया गया है। तूफान के खतरे को देखते हुए odhisha के करीब 11 लाख लोगों को सुरक्षित जगहों पर ले जाने का इंतजाम किया गया है। तेज हवाओं से तमिलनाडु के तटीय इलाकों में कल कई पेड़ गिर गए। इसके अलावा समंदर से ऊंची लहरें उठ रही हैं। अगले 4 दिन भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने मछुआरों के लिए समुद्र में न जाने की चेतावनी अगले 2 दिन के लिए जारी की है। और हमारे साथ हमारी सहयोगी नीता शर्मा है। नीता, आज प्रधानमंत्री ने हालात का जायजा लिया। चक्रवाती तूफान से उठे जो हालात हैं उसमें क्या क्या एहतियात आगे बरतने के निर्देश राज्यों को दिए जा रहे हैं?
सबसे बड़ी बात तो सुशील, जैसे कि आप बोल रहे हैं कि उड़ीसा राज्य जो है वो 11 लाख लोगों को इवैक्यूएट करने की कोशिश कर रहा है। साथ में जो वेदर डिपार्टमेंट है उसने बंगाल को ऑरेंज जो है वो वार्निंग दी है। ये जो इसका जो लैंडफॉल है ये वेडनेसडे को बताया जाता है west bengal और बांग्लादेश के बीच में, जिसके चलते एनडीआरएफ ने भी अपनी जो 20 कंपनीज हैं वहां पर जो अपनी जवानों की टुकड़ियां हैं वो वहां भेजी हुई हैं। 17 जो है वो ऑलरेडी रिजर्व में रखी हुई हैं, ऐसा एनडीआरएफ ने कहा। आज जो मीटिंग है, प्रधानमंत्री 4 बजे मीटिंग ले रहे हैं, जिसमें एनडीएमए के भी लोग होंगे, एनडीआरएफ के भी लोग होंगे, होम मिनिस्ट्री के भी लोग होंगे। इसमें ये तय किया जाएगा कि किस तरह से बचाव का कार्य किया जाए और उसके बाद राहत का कार्य किया जाए। हमने ये भी देखा कि कोस्ट गार्ड किस तरह मछुआरों को जो है वो सचेत कर रहा था, अनाउंसमेंट की जा रही थी हेलीकॉप्टर द्वारा कि आप समुद्र से आप बाहर चले जाइए, क्योंकि ये जो तूफान है इसे अब super cyclone की श्रेणी में डाल दिया गया है केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा। तो अलग अलग स्थिति को अपने उसकी जायजा लेने के लिए मीटिंग्स तो हो रही है, लेकिन जमीन पर जो है west bengal और उड़ीसा पे इसका ज्यादा असर देखने को मिलता है, ऐसा मौसम विभाग का कहना है।
जी शुक्रिया नीता।
सुशील।
और वैसे भी कोरोना संकट की वजह से सरकारें पहले से सतर्क हैं, ऊपर से ये एक नई आफत पश्चिम बंगाल में और odhisha, तमिलनाडु में आई है, बंगाल की खाड़ी से चक्रवाती तूफान amphan की वजह से। संकट की।